Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं अरबी पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में पर्यावरण अध्ययन के नए मॉक टेस्ट के संबंध में। और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशन समय से मिलते रहे। और मुझे पता है कि आप लोगों की तैयारी जो है काफ़ी अच्छी चल रही होगी और अपनी तैयारी को हमेशा देखते रहना चाहिए कि हमारी कितनी तैयारी है किस सब्जेक्ट में। तो उसी के लिए मैं आपको जो है रोज़ एक नया मॉक टेस्ट देता हूँ, चाहे वो बाल विकास का हो, चाहे वो हिंदी का हो, चाहे वो पर्यावरण अध्ययन का हो। देखिए, आपको पता ही है कि इन सब्जेक्ट में से तीस नंबर का पेपर आता है, ठीक है। तो पर्यावरण अध्ययन में भी आज जो है तीस प्रश्न है। देखते हैं आप लोग कितने प्रश्न सही कर पाते हैं। देखिए, अगर आप ट्वेंटी वन प्लस सही कर रहे हैं तो आपकी तैयारी अच्छी है। और अपनी तैयारी हमेशा धीमी मत करिए, क्योंकि एग्ज़ाम का समय जो है नज़दीक आ रहा है, धीरे धीरे नज़दीक आ रहा है। अगर आप लोग जो है कमज़ोर पड़ेंगे तैयारी करने में तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। तो आज का मॉक टेस्ट है हमारा पर्यावरण अध्ययन का। देखते हैं आप लोग कितना प्रश्न सही कर पाते हैं। शुरू करते हैं अपना वीडियो। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। पहला प्रश्न है हमारा, अरावली पर्वत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है धूपगढ़ी, गुरु शिखर, पारसनाथ, अनाईमुदी। देखिए, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर है आपका गुरु शिखर, ठीक है। अरावली पर्वत राजस्थान में है और गुरु शिखर इसका सर्वोच्च पर्वत शिखर है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है कावेरी, नर्मदा, गोदावरी या इनमें से कोई नहीं। देखिए, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी जो है ये है गोदावरी। भारत का पश्चिमी बिंदु है गौर माता, किबिथु, इंदिराकाल, इंदिरा पॉइंट। पश्चिमी बिंदु पूछा है। देखिए, भारत का पश्चिमी बिंदु है आपका गौर माता, ठीक है। किबिथु पूर्वी, इंदिराकाल उत्तरी, इंदिरा पॉइंट दक्षिणी। अगला प्रश्न है, विश्व जैव विविधता दिवस कब होता है? बाईस अप्रैल, बाईस मई, बाईस मार्च, पाँच जून। विश्व जैव विविधता दिवस कब होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण ये डेटें हैं, इनको याद जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। विश्व जैव विविधता दिवस होता है आपका बाईस मई को, ठीक है, रट लीजिएगा। वियना शहर किस नदी पर है? Potomac, Arakawa, Tagus, dengue, sorry Danube. Dengue इस समय ज़्यादा ज़्यादा हो रहा है तो वही निकला मुंह से, कोई बात नहीं। तो वियना किस नदी पर बसा हुआ है? वियना जो है ये डेन्यूब नदी पर बसा हुआ है। येलो बुक किस देश से संबंधित है? जर्मनी, चीन, फ्रांस, जापान।
देखिए, जो येलो बुक है वो फ्रांस देश से संबंधित है, ये फ्रांस का आधिकारिक दस्तावेज है। ईरान की राजधानी क्या है? Tehran, Ottawa, Oslo, Paris. तो ईरान की राजधानी जो है ये है आपकी तेहरान। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? सीओ होता है। देखिए, विटामिन वाला अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो हो सकता है आपको नहीं पता हो, लेकिन आई थिंक आप लोगों को पता होगा। तो कोबाल्ट किसमें पाया जाता है? विटामिन बी बारह में, ठीक है। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखे मॉक टेस्ट के रूप में या टॉपिक वाइज जो मैंने वीडियो बनाए हैं तो आप देख सकते हैं उनको। अगला है, अनाक्सी श्वसन के फलस्वरूप प्राप्त होता है कार्बन डाइऑक्साइड, अड़तीस एटीपी, पायरुविक अम्ल या एसिटिक अम्ल। अनाक्सी श्वसन के फलस्वरूप क्या प्राप्त होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। और आप लोगों को पता ही है, मैं जो है लगभग इंपॉर्टेंट प्रश्न ही रखता हूँ जो कि एग्ज़ाम में आए हुए होते हैं। कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो थोड़े टफ होते हैं लेकिन वो महत्वपूर्ण होते हैं एग्ज़ाम के लिए। तो अनाक्सी श्वसन के फलस्वरूप जो है पायरुविक अम्ल बनता है। वसा में घुलनशील विटामिन है vitamin B, vitamin C, vitamin A या विटामिन बी बारह। तो विटामिन ए जो है ये आपका वसा में घुलनशील विटामिन है। एडेक, ये चार विटामिन जो होती हैं ये वसा में घुलनशील विटामिन है, मैंने आपको पहले ही बताया है। इसको अगर इधर से पढ़ेंगे तो कीड़ा कह सकते हैं। प्रोटीन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? हार्वे यानी William Harvey, William Funk, Berzelius या मिसर ने। देखिए, प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था बर्जीलियस महोदय ने। कोशिका की खोज सर्वप्रथम किसने की? Robert Hooke, Robert Koch, Whittaker या रदरफोर्ड। कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद द्वारा लगाया जाता है? अनुच्छेद बासठ, अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद उनसठ या अनुच्छेद अट्ठावन। राष्ट्रपति पर महाभियोग जो है अनुच्छेद इकसठ के द्वारा लगाया जाता है। अगला प्रश्न, नागरिकता भारतीय संविधान के किस भाग में है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भाग तीन में, भाग चार में, भाग दो में, भाग तीन में। यहाँ पे भाग पाँच कर लीजिए।
तो नागरिकता संविधान के किस भाग में है? तो नागरिकता संविधान के भाग दो में है। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के मध्य जो है नागरिकता है। अनुच्छेद बारह से पैंतीस के मध्य जो है आपका मूल अधिकार है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। दचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? यूपी मतलब उत्तर प्रदेश, यूके मतलब उत्तराखंड, टीएन मतलब तमिलनाडु, जे एंड के मतलब जम्मू कश्मीर। तो बताइए दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? तो दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जो आपका ये है जे एंड के में, ठीक है। इटाई इटाई रोग होता है पारा, cadmium, arsenic, nitrate. Itai itai रोग होता है, ये होता है कैडमियम की वजह से। तृतीयक उपभोक्ता निम्न में से कौन है? मेढक, गाय, शेर, खरगोश। तृतीयक उपभोक्ता आपका शेर है। अगला है टोडा जनजाति किस राज्य से संबंधित है? TN Tamil Nadu, UK Uttarakhand, UP मतलब उत्तर प्रदेश, जे एंड के मतलब जम्मू कश्मीर। तो टोडा जनजाति जो है किस राज्य से संबंधित है? ये संबंधित है तमिलनाडु, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आपका पहला सही होगा। पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? जयपुर में है, कोलकाता में है, भुवनेश्वर में है या चेन्नई में है? पूर्वी रेलवे का मुख्यालय जो है ये आपका है कोलकाता में। आपका बी ऑप्शन सही होगा। आंतरिक जल परिवहन प्राधिकरण का गठन कब हुआ? 1980 में, उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ छियासी में। आंतरिक जल परिवहन प्राधिकरण का गठन हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। I think आपको अच्छा लग रहा होगा मेरे मॉक टेस्ट करते हुए। पर्यावरण अध्ययन के हम लोगों ने इतने ज़्यादा मॉक टेस्ट कर लिए हैं कि अभी भी जो है क्वेश्चन बहुत कम रिपीट होता है। अगर पर्यावरण अध्ययन को हम पढ़ते रहें तो एग्ज़ाम तक मैं आपको एक नया मॉक टेस्ट देता रहूँगा, मतलब बहुत ही कम क्वेश्चन रिपीट होंगे। तो पर्यावरण अध्ययन करते रहिए, जहाँ से जो मिल जाए पढ़ते रहिए। लेकिन मैं गारंटी देता हूँ अगर आप मुझसे जुड़े रहेंगे तो पर्यावरण अध्ययन का एक भी प्रश्न एग्जाम में छूटेगा नहीं। अगला प्रश्न है, पुलिकट झील किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, गोवा, आंध्र प्रदेश, केरल। तो पुलिकट झील जो है ये है आंध्र प्रदेश राज्य की। लुधियाना किस नदी पर है? सतलज, ताप्ती, गोमती, चंबल।
लुधियाना जो है ये आपका है सतलज नदी पर। लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर कौन सी है? अल्बर्ट नहर, वेलेंट नहर, स्वेज नहर, पनामा नहर। लाल सागर और भूमध्य सागर को जो जोड़ती है नहर वो आपकी है स्वेज नहर। पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां हैं, मतलब स्थलाकृति है फ्योर्ड, ज्यूगेन, गिरिका, एस्कर। पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति है ये है आपकी ज्यूगेन। देखिए ये एग्जाम में जो है पूछी जाती है, कभी हिमानी के द्वारा, कभी भूमिगत जल के द्वारा, ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न बनते हैं तो उनको भी ध्यान रखिएगा। अगला है राकी पर्वत। राकी पर्वत किस महाद्वीप में है? यूरोप में है, उत्तरी अमेरिका में है, दक्षिणी अमेरिका में है, ऑस्ट्रेलिया में है। देखिए राकी जो पर्वत है ये है आपका उत्तरी अमेरिका में। आग्नेय चट्टान निम्न में से कौन सी है? बेसाल्ट है, नमक है, स्लेट है, नीस है। आग्नेय चट्टान जो है आपका ये है बेसाल्ट। पहला ऑप्शन इसका सही है। देखिए आगे बढ़ रहे हैं और अंतिम प्रश्नों की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। प्रश्न हमारा ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत कहाँ है? फ्रांस में है, जापान में है, जर्मनी में है या यूएसए में है? देखिए ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत जो है ये आपका कहाँ है? जर्मनी में। अगला प्रश्न है सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है, मंगल है, बुध है या शुक्र है? सबसे बड़ा ग्रह सभी जानते हैं इसके बारे में, ये आपका है जुपिटर यानी बृहस्पति ग्रह। अगला प्रश्न है देखिए सत्ताईस है, यहाँ पे उनतीस हो जाएगा और ये आपका तीस हो जाएगा, ठीक है। तो फाबोस उपग्रह किसका है? बुध का है, शुक्र का है, मंगल का है या बृहस्पति का है? फाबोस और डिमोस किसके उपग्रह हैं? इसमें से एक ही दिया गया है। तो फाबोस जो उपग्रह है वो है मंगल ग्रह का। अगला प्रश्न है अरुण ग्रह की खोज किसने की? William Herschel, Ptolemy, Arm Angstrom, George Latimer. तो अरुण ग्रह की खोज की थी विलियम हर्शेल ने। इस प्रकार से आज के तीस प्रश्न जो हैं समाप्त होते हैं। जितने भी प्रश्न आपने सही करे हैं कमेंट करके बताइएगा। अभी दो प्रश्न आपके लिए और भी हैं, क्योंकि ये सत्ताईस अट्ठाईस था वो दोबारा लिख गया था, खैर कोई बात नहीं है। विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है फटाक से बताइए। तो विधानसभा का कार्यकाल होता है छः वर्ष, पाँच वर्ष, सात वर्ष, आठ वर्ष। तो विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, संसद के सत्रों के बीच अधिकतम अंतर नहीं होना चाहिए। एक साल, दो साल, छः साल, सॉरी छः माह या दो वर्ष, यानी संसद के जो सत्र होते हैं उनके बीच कितना अंतर होना चाहिए?
तो होना चाहिए छः माह का अंतर, ठीक है। तो I think ये भी प्रश्न आप लोगों ने कर लिए होंगे। तीस प्रश्न में आपने कितने प्रश्न सही करे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you friends, इस प्रकार से आज का हमारा वीडियो समाप्त होता है।